दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।
दोस्तों, हर औरत को अपने ससुराल की पांच बातें कभी शेयर नहीं करना चाहिए। दोस्तों, हर औरत अपने दोस्तों को अपनी हर बातों को शेयर करती है, पर पति और ससुराल से जुड़ी बातों को बाहर शेयर करना आपको किसी मुसीबत में डाल सकता है। तो आइए जानते हैं उन बातों को जो आपको कभी किसी के सामने शेयर नहीं करना चाहिए। दोस्तों, नंबर वन, फैमिली प्लानिंग। दोस्तों, आपको परिवार कब बढ़ाना चाहिए, इसका फैसला आपकी सहेलियां नहीं, आप और आपके पति करेंगे। यहां तक कि जरूरी नहीं कि आपके फैमिली मेंबर्स भी इस बारे में ज्यादा राय दें। अच्छी बात यही है कि अपने पति से इस बारे में खुलकर बात करें, ना कि अपनी सहेलियों के साथ शेयर करें। हो सकता है आपकी ये बातें आपका मजाक उड़ा दे। दोस्तों, नंबर टू, बेडरूम की बातें। आपके बेडरूम की बातें अपने तक ही रखें। दोस्तों को छोड़िए, कमरे के बाहर के लोगों को भी इस बारे में भी पता नहीं चलना चाहिए, फिर चाहे वो छोटे मोटे झगड़े ही क्यों ना हो। हर पत्नी को अपने बेडरूम की निजी बातें कभी किसी के सामने शेयर नहीं करना चाहिए, इससे आप शर्मिंदा हो सकते हैं। दोस्तों, नंबर थ्री, पति का सीक्रेट। अपने पति के चाल चलन का रोना अपनी सहेलियों के सामने ना रोएं, इससे कुछ नहीं बदलने वाला। अगर आपको लगता है कि आपके पति के साथ संबंध अच्छे नहीं है तो अपने माता पिता या ससुराल वालों से बात करें। हर समय पति का रोना रोएंगे तो हो सकता है आपके पीठ पीछे लोग आपका मजाक बनाएं। ये बातें आपके जीवन का बड़ा फैसला लेने के लिए होती है, ना कि रोना रोने के लिए। दोस्तों, नंबर फोर, सास ससुर की बुराई। सास ससुर से आपके संबंध कैसे हैं, इस बारे में किसी को बताकर आपको क्या मिल जाएगा। कोशिश करें कि सभी के सामने उनकी तारीफ करें या ज्यादा बात ही ना करें। हालांकि आपको हर दूसरी महिला अपनी सास की बुराई करती मिल जाएगी, पर यही मानिए वो असल में खुद की इज्जत को कम कर रही है, इसीलिए आप ऐसी गलती भूल से भी ना करें। दोस्तों, नंबर फाइव, खान पान। एक शादीशुदा महिला को उसके घर में क्या बन रहा है, क्या पक रहा है, इसके बारे में ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। अगर ये बात किसी बाहर वाले व्यक्ति को पता चली तो वो कई तरह की बातें कर सकता है। दोस्तों, अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब जरूर।